चलिए सर। सर material क्या है, material में क्या-क्या कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हैं, इन सारी बातों को आज देखेंगे। पहले भी देख चुके हैं ऑल्दो दो ही टॉपिक है material के अंदर, एक है लेवल ऑफ इन्वेंट्री और एक है हमारा stock ledger. Level of inventory में एक हम पढ़ेंगे ईओक्यू या री ऑर्डर क्वांटिटी, जो कि हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से ईओक्यू या री ऑर्डर क्वांटिटी निकाला जाता है। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो क्या बता सकते हैं क्या होता है ईओक्यू का हमारा फॉर्मूला याद है सर? ई ओ क्यू, इसका फुल फॉर्म क्या था? इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। क्या था? टू ए ओ इसका under root divided by C. ये था हमारा इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी का फॉर्मूला, जो कि हमने लास्ट क्लास में देखा था और इसके ऊपर एक से दो सवाल किए थे। आज एक से दो सवाल करने के बाद ये तीनों सारे पार्ट जितने भी हैं आज सारे के सारे हम क्या करेंगे, कवर कर लेंगे। मिनिमम लेवल, मैक्सिमम लेवल और एवरेज लेवल और एक री ऑर्डर लेवल। ठीक है, तो फटाफट से एक और सवाल इस पे हो जाए आज स्टार्ट होने से पहले। फॉर्मूला वगैरह लिखवा दिया गया था आपको, ये सारा सबका मीनिंग भी बता दिया गया था। एक क्वेश्चन किया था, इस क्वेश्चंस को हम और डिटेल में जो कहते हैं advise the quantity discount offer can be accepted, इसको हम कर लेंगे। पहले हम एक और क्वेश्चंस कर लें आपके लिए। आ, चलिए एक छोटा सा क्वेश्चंस, चलिए आपको विजुअल होगा, मैं आपके सामने क्वेश्चंस कर रहा हूँ। इसको करने के बाद आगे आ जाएंगे। कहता है यू आर योर फैक्ट्री है, यूज कंपोनेंट ऑफ प्रोडक्शन दस पर यूनिट, यानी हमारा प्राइस दे दिया, रेट दे दिया है हमारा कितने, दस रुपए। ठीक है, कंपोनेंट्स। आगे कहता है एनुअल रिक्वायरमेंट ट्वेंटी थाउजेंड, यानी ए दे दिया हमें बीस हजार। Carrying cost inventory ten percent per annum. कौन बच्चा बताएगा सर कैरिंग कॉस्ट क्या होगा? कहता है टेन परसेंट पर एनम। कोई बताएगा कैरिंग कॉस्ट क्या है इस सवाल में? कोई बता सकता है कैरिंग कॉस्ट क्या होगा? मैंने लास्ट क्लास में बताया था प्राइस का हमेशा परसेंटेज निकलेगा, याद आया? तो एक रुपए होगा कैरिंग कॉस्ट, एक रुपए होगा। और ऑर्डरिंग कॉस्ट कहता है यानी ओ, ओ दैट इज चार सौ रुपए पर order. The purchase manager argue, अब देखो परचेज मैनेजर जिद बहस कर रहा है, आर्ग्यू का मतलब आर्ग्यूमेंट कर रहा है। The ordering cost high is advant, जो ऑर्डरिंग कॉस्ट है बहुत ज्यादा है, इसके प्लेस पे आप सिंगल ऑर्डर करो। और रिक्वायरमेंट कहता है कि भैया आप ना टुकड़ों में मंगवा रहे हो, ऑर्डरिंग कॉस्ट ज्यादा है, आप तो अपना बेड़ा गर्क कर रहे हो, हम मैनेजर हैं, हमसे पूछो, हम बताएंगे कैसे करना चाहिए, एक ही बार माल मंगवाओ हम देख लेंगे। He also says that order बीस हजार unit time can be three percent discount. Supplier और बोलता है भैया मैं तुम्हें बताता हूं एक फायदे की बात और, तुम एक साथ माल लाओगे तो सस्ता भी पड़ेगा, मंगवा लो माल। तो भैया मालिक को थोड़ा सा पेशेंस रखना चाहिए, किसी की बातों पे नहीं आना चाहिए। मालिक को बोले मैनेजर तू अपनी गणित बता दे और मेरे अकाउंटेंट तू अपनी गणित बता दे, दोनों की गणित जहां सस्ता पड़ेगा वो हम ले लेंगे, ठीक है। तो मैनेजर किस चीज पे अड़ा हुआ है कि तुम माल को एक बार मंगाओ, और जबकि रूल क्या कहता है हमारा कि आप माल को मंगाओ किसके according, E O Q, economic order quantity के हिसाब से मंगाओ। इवेल्युएट द प्रपोजल मेक, पहले पूरा का पूरा आपको क्वेश्चन क्लियर क्रिस्टल होना चाहिए, यानी हमें ये वाला पॉइंट है, ये पॉइंट हमें है, और मैनेजर कहता है ये बेकार है भाई साहब, मैनेजर कहता है ये बेकार है, इस पे मत काम करो, आप ना अपना ईओक्यू जो है ना आपका ईओक्यू, ये बेकार वाला फॉर्मूला छोड़ दो आप। मैनेजर कहता है ये सब नहीं चलेगा, आप ईओक्यू को इकट्ठा मंगाओ। इकट्ठा कितने यूनिट की रिक्वायरमेंट है, एक बार में जाओ और उठा के ले आओ बीस हजार यूनिट। इसके फायदे सुनो क्या होंगे, अगर ऐसे लाओगे तो आपको तीन परसेंट का डिस्काउंट यानी सस्ता भी पड़ जाएगा। तो मैंने कहा कि भैया ठीक है तेरी बात मान ली, एक बार अकाउंटेंट की भी बात मान लेते हैं, ईओक्यू से टोटल कॉस्टिंग कितनी आएगी और एक बार तेरा डिस्काउंट से भी टोटल कॉस्टिंग कितनी आएगी, दोनों को कंपैरिजन कर लेंगे, जो बढ़िया वो ले लेंगे हम, ऐसा थोड़ी ना है कि भैया कुछ नुकसान हो जाएगा। तो पहले हम ईओक्यू वाले की सुन लेते हैं, भाई हमारे कॉस्ट अकाउंटेंट की बात सुनते हैं। भैया कॉस्ट अकाउंटेंट बताओ क्या आएगा, पहले ईओक्यू बताओ। तो साहब ईओक्यू आएगा हमारा फॉर्मूला क्या आएगा, two A O divided by C, ये रहा सर टू आएगा फॉर्मूले का पार्ट है, इनटू में एनुअल डिमांड क्या आएगा बीस हजार, ओ कितना है, ओ कितना है चार सौ, सी कितना है एक रुपए, इस सभी का अंडर रूट कर दो तो ये आ गया, कितने आ गए भाई साहब चार हजार। अकाउंटेंट कहता है कि भैया एक बार में कितना लाना चाहिए चार हजार, और वो कहता है एक बार में कितना लाओ भाई, मैनेजर कितना बोल रहा है एक बार में लाओ बीस हजार। तो मैंने बोला अकाउंटेंट चल तू चार हजार मंगवा रहा है, तेरा खर्चा पूरे साल का बता दे। बोला देखो भाई साहब टोटल खर्चा जो होगा ना, टोटल जो होगा ना एक्सपेंस, वो क्या होगा, टोटल एक्सपेंस पता है क्या होगा, टोटल एक्सपेंस क्या होगा सर, टोटल एक्सपेंस देखो, एक तो आपका जो क्वांटिटी होगा क्वांटिटी जितना लगेगा, ठीक है ना, इनटू में आपका रेट। समझिए बात को, इसमें क्या जोड़ दोगे सर, इसमें ऑर्डर क्वांटिटी डाल दोगे तो ऑर्डर क्वांटिटी कैसे निकलेगा, annual demand divided by EOQ into में रेट। इसके बाद कैरिंग कॉस्ट हो जाएगा, क्या होगा कैरिंग कॉस्ट, ईओक्यू एवरेज लोगे डिवाइडेड बाई टू इंटू में रेट, यही बोला है। तो चलिए सर इसका निकाल लेते हैं। तो कितने यूनिट थे सर, बीस हजार, और एक यूनिट कितने का है साहब, दस रुपए का, प्लस एनुअल डिमांड कितने हैं सर, बीस हजार, और सर ईओक्यू कितने निकले, चार हजार, एक बार के कितने लगते हैं, चार सौ, प्लस ईओक्यू कितना है सर, चार हजार, डिवाइडेड बाई टू, फॉर्मूले का पार्ट है, कैरिंग कॉस्ट कितना है, एक, तो भैया टोटल खर्चा आ गया यहाँ पे दो लाख, और प्लस में इसको अगर हम सॉल्व करें तो दो बीस हजार, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, दो हजार, और प्लस यानी हमारे अकाउंटेंट भाई साहब कहते हैं आप मंगा लो पूरे साल में दो लाख चार हजार का माल पड़ेगा आपको। ये ये किसने बोली ये बात, अकाउंटेंट ने बोली कि दो हजार चार हजार का। अब मैंने बोला चल भाई तेरी मैनेजर मैं सुन लेता हूं। मैनेजर कह रहा है कि भाई तुम एक काम करो ना, तुम इकट्ठा माल मंगाओ, और कितना माल मंगाओ इकट्ठा, एनुअल डिमांड में कितना मंगाओ एक बार में, पूरे बीस के बीस हजार मंगाओ। मैंने कहा ओके चलो तुम्हारा टोटल निकाल लेते हैं। तुम्हारा टोटल निकाल लेंगे तो कितने आ गए, बीस हजार। लेकिन कहा नहीं नहीं बीस हजार इंटू में दस मत करना, डिस्काउंट मिलेगा तो नाइन पॉइंट सेवन कर दो। अब बच्चा पूछेगा सर नाइन पॉइंट सेवन कहाँ से निकाल लिया आपने, तो दस के ऊपर तीन परसेंट का डिस्काउंट मार लो, तो दस का तीन परसेंट का डिस्काउंट होता है पॉइंट थ्री, तो पॉइंट थ्री अगर दस में से माइनस करोगे तो ये कॉस्ट आ गया। समझ में आई ये बात। इसके बाद क्या होगा, ईओक्यू, एनुअल डिमांड कितना है सर, यही है एनुअल डिमांड, और ईओक्यू क्या बोल रहा है वो यही रहेगा क्योंकि बदलाव नहीं होगा। तो कॉस्ट चार सौ देखा, बचा लिया आपने ऑर्डरिंग कॉस्ट में चार सौ। अब देखो कैरिंग कॉस्ट में ऐसी तैसी हो जाएगी इसकी। कैरिंग कॉस्ट कितना आएगा, ईओक्यू क्या हो गया हमारा बीस हजार डिवाइडेड बाई टू इंटू में, अब जो कैरिंग कॉस्ट निकालोगे तो रुपीस पे निकलता है ना आपका कैरिंग कॉस्ट, तो रुपीस कितना है सर हमारा, रुपीस तो नाइन पॉइंट सेवन है, तो नाइन पॉइंट सेवन का कितने परसेंट सर, दस परसेंट। इस बात का ध्यान रखना है। पीछे वाले पॉइंट में कितना था हमारा, देखो पिछले हमने ये कैसे निकाला सर, दस रुपए का दस परसेंट, लेकिन अब जैसे ही हम इकट्ठा माल लेंगे तो रेट तो चेंज हो जाएगा, दस तो रहेगा ही नहीं। सर कुछ समझ नहीं आ रहा, वीडियो ब्लर है, क्या बात कर रहे हो। कोमल का कहना है सर वीडियो ब्लर है, वीडियो पॉज हो गई है, बाकी बच्चे भी बता दो वीडियो ब्लर और पॉज का इशू किस किस को है, बाकी स्टूडेंट भी बता दो।
अरे मैं कहाँ आ गया ये? रिपीट कर दीजिए फॉर्मूला, मैं दोबारा मिटा के ही कर दूंगा, कोई बात नहीं, मैं एक बार देख लूं, उसका भी बच्चों ने बोल दिया। एक मिनट रुक जाओ बस। बताइए, मैं पूरा ही रिपीट कर दूंगा। आपने कहा सर रिपीट कर दो, लो जी लो, मैं पूरी दोबारा फ्रेश रिकॉर्डिंग, खत्म, फ्रेश रिकॉर्डिंग सिर्फ आपके लिए दोबारा। और कहाँ गया वो, एक पेज और था ना, ये रहा, ये देखो, ये भी डिलीट। ठीक है, पहले ये बता दो आवाज, वीडियो वगैरह सब कुछ ठीक है तो आगे बढ़े, नहीं तो ये लो इसको रिकॉर्डिंग भी काट देते हैं इसको। बच्चे कह रहे हैं ब्लर है, ब्लर कई बार ना हो जाता है, मेरे को कई कई बार लगता है इसको ऑटो फोकस कर दें। बताइए सब कुछ ठीक ठाक है तो दोबारा पढ़ना चालू करें, फिर से दोबारा करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन लेट हो जाएगा आज, क्लियर है सर। चलिए चलिए सर, मैं एक बार दोबारा रिकैप दे देता हूं फिर से। नई क्लास, आज थोड़ी क्लास मान लो लेट शुरू हुई है, ठीक है। तो हमने क्या करा सर, material किया। material के अंदर हमने चैप्टर को दो पार्ट में बेसिकली डिवाइड किया है सर। दो पार्ट कौन कौन सा है, एक स्टोर लेजर वाला पार्ट है और एक लेवल ऑफ इन्वेंट्री है। लेवल ऑफ इन्वेंट्री में ईओक्यू है। ईओक्यू का फॉर्मूला क्या होता है, EOQ is equal to two A O upon में C। इसके बाद हम reorder level, minimum level, maximum level और एवरेज लेवल भी हम सीख लेंगे। इसके ऊपर हमने कुछ बेसिकली क्यों होता है, नहीं होता है, वो सारी चीजें देखने के बाद फॉर्मूले को हमने समझा और फॉर्मूले को हमने किया भी था लास्ट क्लास में। फॉर्मूले करने के बाद हमारा मन करा के कुछ एक सवाल कर लिया जाए, तो हमने एक ये सवाल कर लिया। इसके अंदर देखा जाए आगे, इस सवाल करने के बाद इसका एक पॉइंट कर लिया, मतलब हल्का फुल्का हल्का फुल्का सवाल हमने कर लिया था। अब एक सवाल ये कर लेते हैं, फिर बैक जाके फिर से दोनों सवाल एक बार और फिर से मैं समझा के करा दूंगा ताकि बिल्कुल क्लियर हो जाए। अब यहां पे सवाल में क्या कहता है, क्वेश्चन में सवाल देखिए क्या कहता है सर। सवाल कहता है 2.4 है, your factory, अच्छा जी इसको थोड़ा बड़ा करना चाहिए, चलो कहता है your factory साहब, your factory bye, आपको बाय करना है use component production at 10 per unit. बोला गया तुम्हारी कोई फैक्ट्री वैक्ट्री है? जी है, और तुम जो सामान खरीदते हो यूनिट को, उस यूनिट की कीमत जो है वो कितनी है भाई साहब? दस रुपए है। यहां तक समझ में आई बात? इसको हटा दें, हट जाओ भाई।
यहां तक समझ में आई बात आपको? उसकी कंपोनेंट्स की कीमत कितनी है? दस रुपए है। आगे क्या बोलता है? एनुअल रिक्वायरमेंट, कौन बताएगा एनुअल रिक्वायरमेंट का मतलब क्या है? एनुअल रिक्वायरमेंट बीस हजार, पूरे साल में हमें जरूरत जो पड़ेगा सामान का वो पड़ेगा बीस हजार, यानी ए एनुअल रिक्वायरमेंट को A double N U L annual requirement कितने यूनिट है सर? पूरे साल में आपका पड़ेगा बीस हजार। आगे बढ़ जाते हैं सर। आगे कहता है कैरिंग कॉस्ट, सामान को रखने का खर्चा दस परसेंट होगा। सर आपको बताया था कैरिंग कॉस्ट किस पे निकालोगे, that is denote C. Carrying cost कितना है? दस परसेंट है। तो आप मुझे बताइए रुपीस के टर्म्स में कैसे निकालोगे? तो सर कैरिंग कॉस्ट हमेशा निकाला जाता है पर यूनिट कॉस्ट का परसेंटेज। तो पर यूनिट कॉस्ट का परसेंटेज देखा जाए तो दस रुपए है और इसका हम निकालेंगे सर दस बटे में सौ, दैट इज हमारा आ गया एक रुपए। ठीक है, दस डिवाइडेड बाय सौ, दैट इज हमारा आ गया एक रुपए का कैरिंग कॉस्ट आया। यहां तक हर बच्चों को एकदम क्लियर है? यहां तक हर बच्चों को क्लियर है? बताइए फटाफट, यहां तक हर बच्चों को क्लियर? किसी को डाउट यहां तक क्वेश्चन? कह रहे फिर से पॉज हो रही है। आगे देखते हैं, ऑर्डरिंग कॉस्ट चार सौ रुपए, और सर ऑर्डरिंग कॉस्ट यानी ओ होगा सर कितने सर, ये तो बहुत बड़ा होगा, ओ होगा सर कितने सर चार सौ रुपए तो ओ है यहाँ पे, यानी ऑर्डरिंग कॉस्ट है हमारा चार सौ का। ये मैं सिर्फ अभी क्वेश्चन ही उतार रहा हूं आपका। आगे क्या कहता है? आगे कहता है परचेज मैनेजर, जो हमारा मैनेजर है परचेज मैनेजर, वो कहता है सुनिए आपके साथ आर्ग्यू किया जा रहा है कि ऑर्डरिंग कॉस्ट हायर है, आपका सामान लाने का खर्चा ना बहुत ज्यादा होता है, चार सौ कम नहीं होते, बहुत ज्यादा होते हैं। तो ये एक आपका एडवांटेज नहीं है, एडवर्स में जा रहे हो आप। एक काम करो ना, एक सिंगल ऑर्डर प्लेस करो, यानी सर आप एक काम करो ना, बीस हजार यूनिट जाओ और इकट्ठे खरीद के लाओ। Order for this entire annual requirement. और इस रिक्वायरमेंट के बाद ही ऑल्सो सेज दैट, उसने ये भी बताया कि जब आप ऐसा करोगे ना तो आपका तीन परसेंट का क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। तो बोलता है भैया आप अब बता दो स्टूडेंट कि कौन बढ़िया करेगा, या तो हम अकाउंटेंट की सुने या फिर हम मैनेजर की सुने। अकाउंटेंट तो हमेशा बोलेगा भैया हम तो थ्योरी के ऊपर चलते हैं, ईओक्यू निकाल के करेंगे, और मैनेजर बोल रहा है ईओक्यू वीओक्यू छोड़ो और एक साथ मंगाओ। ठीक है, तो चलिए सर पहले हम अकाउंटेंट का कहानी सुन लेते हैं, फिर ईओक्यू पे आ जाएंगे। तो अकाउंटेंट के हिसाब से देखा जाए तो ईओक्यू क्या कहता है, ईओक्यू क्या कहता है सर? ईओक्यू कहता है टू ए ओ और डिवाइडेड बाय सी, यही कहता है sir, two A O divided by C.
अकाउंटेंट की बात आ गई है तो अब अकाउंटेंट यहाँ पे फॉर्मूले पे अप्लाई करेगा। टू तो फॉर्मूले का हिस्सा है, इनटू में एनुअल डिमांड सर बीस हजार है, इनटू में एनुअल डिमांड बीस हजार है, इनटू में ordering, O stand for ordering cost that is चार सौ है, और divided by carrying cost, carrying cost कितना है, एक रुपए है। इन सभी को अंडर रूट करेंगे तो क्या आएगा सर, इस सभी को अंडर रूट करोगे तो दैट इज आ जाएगा आपका कितने रुपए, चार हजार रुपए कह दिया मैंने, चार हजार यूनिट आएगा। तो ये तो यूनिट आया। अब हमें पता करना है भाई अगर चार हजार यूनिट एक बार में लाएं तो कितना खर्चा बैठेगा, तो हमें निकालना है सर दैट इज क्या, टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट कैसे निकालेंगे, एक तो हमारा होना चाहिए, तीन खर्चे हैं यहाँ पे, एक सामान का खर्चा, एक रखने का खर्चा और एक लाने का खर्चा, तीन ही खर्चे तो हैं। सामान का खर्चा क्या होगा, एनुअल डिमांड इनटू में रेट, जो भी रेट होगा एनुअल डिमांड प्लस क्या कर देंगे sir, ordering cost. Ordering cost पता है कैसे निकलता है, कितनी बार चक्कर लगे, तो हम करते हैं annual demand divided by EOQ, EOQ into में C। आप एक बात बताओ, मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि आप एक बार में चार हजार यूनिट लाओगे और पूरे साल में आपके बीस हजार है, तो कितने चक्कर लगेंगे, पांच बार जाओगे ना। तो ये अगर A divided by EOQ करते हैं तो क्या निकल के आएगा, पांच, और एक बार का कॉस्ट, एक बार का हमारा रेट कितना है, एक बार का कॉस्ट कितना है, एक बार का रेट कितना है सर, एक बार का चार सौ है। तो अगर मैं आपसे सिंपली पूछूं, पांच बार जाओगे चार सौ रुपए एक बार में खर्च के आओगे तो कितने खर्चे हो गए, दो हजार रुपए। ऐसे ही कैरिंग कॉस्ट के लिए ये वाला हिस्सा मैं ऐसे ब्रैकेट में डाल दूं तो आपको अच्छे से और समझ में आएगा। ऐसे ही क्या करूं, कैरिंग कॉस्ट में क्या होता है सर, एवरेज बताया था E O Q divided by two और इनटू में क्या रुपीस जो भी लगेगा, ठीक है। फॉर्मूले के नीचे पुट करते हैं सर, एनुअल डिमांड कितने थे सर, बीस हजार थे हमारे, और बीस हजार को सर कितने रुपए में मिलेगा सर, अभी तो अकाउंटेंट के हिसाब से दस का ही मिलेगा जी आपको। इसके बाद हम एनुअल डिमांड कितना है सर, बीस हजार है, और बीस हजार के हिसाब से ईओक्यू कितने हो गए, चार हजार, तो पांच चक्कर लग जाएंगे आपके, और इनटू में आपका चार सौ रुपए का है तो दो हजार हो गए, और प्लस ये कितना हो जाएगा सर, चार हजार, EOQ divided by two into में एक रुपया। तो अगर खर्चे की बात करें तो सर ये दो लाख हो गया, और सर ये कितना आ गया सर, ये चार हजार आ गया, चार हजार आ गया, क्या आएगा, दो हजार आ गया, ये कितना आ गया सर, दो हजार आ गया कट पिट के, और ये भी कितना आ गया सर, दो हजार आ गया। तो टोटल अकाउंटेंट के हिसाब से खर्चा आ गया दो हजार, दो लाख चार हजार। पहले यहां तक देखिए आप, क्या समझ में आया सभी को? वीडियो ब्लर, वीडियो पॉज मेरे सामने बिल्कुल साफ दिख रही है, देखना एक बार वीडियो ब्लर है क्या? हाँ, अब क्वालिटी है पता नहीं, ठीक है, यहां पे तो ठीक चल रहा है, दिखाना एक बार, आवाज कम कर देना, दिखाना।
सेटिंग में जाके एक बार एचडी करो आप, सही तो आ रही है एचडी के अंदर। अच्छा पॉज हो रही है बार बार, पॉज हो रही है बार बार, ओके। अब चलो मैं हिलता ही नहीं तो आपको पता ही नहीं चलेगा, आवाज आनी चाहिए। <laughs> ठीक है ना, एक बार रिफ्रेश और मार देते हैं। चलो चलो सर, यहां तक आप सभी बच्चों को एक बात समझ में आई क्या? क्या बात कर रहे हो सर, किस बात के समझने की बात कर रहे हो? कि हमारा अकाउंटेंट किसके ऊपर बेस काम कर रहा है, ईओक्यू। ईओक्यू हमने यहाँ पे निकाल लिया और अकाउंटेंट के हिसाब से ये टोटल कॉस्ट निकाल लिया। सर ये जो निकाला है ये फॉर्मूला क्या कहता है सर? ये फॉर्मूला जो सिखाता है ये निकालना सिखाता है आपको व्हाट इज टोटल कॉस्ट। यहां तक क्लियर है? अब आप सबसे पहले क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन के अंदर क्या चाहता है ये, कहता है यहां तक क्लियर है। इसके बाद कहता है कि मैनेजर बोलता है कि भैया अब ये खर्चा जो तुम्हारा आया है, हर बार आप पता है कितने यूनिट लेके आ रहे हो, चार हजार, चार हजार, चार हजार लेके आ रहे हो। अगर हर बार आप चार हजार लेके आ रहे हो तो आप कुछ ऐसा करो ना कि आप एक ही बार बीस हजार लिया और उसमें क्या फर्क पड़ेगा। अब भी पॉज हो रही, कह रहे मेरे पास तो नहीं हो रही पॉज, देखो मैं भी चला रहा हूं इसमें फोन में चेक कर रहा हूं। कितने बच्चों को पॉज हो रही है? अभी भी पॉज हो रही है वीडियो। एक बार इंटरनेट चेक करो, मैं तो वैसे वाईफाई पे हूं, वैसे मुझे पता चलेगा नहीं। और बच्चे बता दो किन किन को लग रहा है कि वीडियो पॉज हो रही है, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा कि वीडियो पॉज हो रही है, मेरे सामने एकदम क्लियर है। All clear, all clear, no pause, बच्चे बता रहे हैं, ठीक है, नहीं हो रही, चलो ठीक है। यहां तक समझ में आया, ये कहानी समझ में आया तो आगे बढ़े, नहीं तो फिर बोलोगे सर एक बार और मिटा के कर दो इसे। क्लियर है, यहां तक क्लियर है। अब भैया क्लियर है, मैं कंफ्यूज हो गया थोड़ा सा, क्लियर वीडियो है या क्लियर कॉन्सेप्ट है ये भी बता दो। सर बीस हजार के लिए अगर सीए के अकॉर्डिंग कॉस्ट निकाल रहे हैं तो नाउ क्लियर कॉन्सेप्ट है, ठीक है सर, क्लियर। अब बोला मैनेजर ने बोला कि भैया मेरी बात सुनो, मेरी बात मानो, इनकी बातें मत मानो। कौन बोल रहा है सर? मैनेजर बोल रहा है। और मैनेजर कहता है मेरी बात मानो और आप एक बार में इकट्ठा सामान लेके आओ। मैंने बोला कितना लेके आना है? बोल रहा है सिर्फ बीस हजार लेके आओ। तो मैनेजर के हिसाब से टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट तो ऐसे ही निकलेगा जो फॉर्मूला पीछे रखा है, जो आपका एनुअल डिमांड है इनटू में जितने का माल पड़ा है और प्लस में कर दोगे आप annual demand divided by EOQ. EOQ का मतलब एक बार में कितना लाओगे, ईओक्यू है ना, ईओक्यू एक बार में कितना लाओगे, इनटू में जितने का खर्चा पड़ेगा प्लस में आपका ईओक्यू, ईओक्यू डिवाइडेड बाय आपका टू इनटू में आपका जो रुपीस पड़ेगा। तो अगर हम इसको ध्यान से समझे और ध्यान से करें, एनुअल डिमांड कितना था सर? बीस हजार। लेकिन सर अब खर्चे की बात करें तो खर्चा अब दस रुपए के हिसाब से नहीं होगा, नौ रुपए सत्तर पैसे होगा। सर क्यों सर? क्योंकि पहले जो हमारा दस रुपए का खर्चा था उस दस रुपए पे हमें तीन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल गया, और तीन परसेंट का अगर डिस्काउंट निकालते हो तो जीरो पॉइंट थ्री का आपको डिस्काउंट मिला। तो आपका सामान की कीमत तो दस रुपए में से जीरो पॉइंट थ्री माइनस कर दोगे तो आपका कॉस्ट तो नौ रुपए सत्तर पैसा आएगा ना। तो ये तो हो गया सामान का खर्चा। अब भैया लाने ले जाने का खर्चा, लाने ले जाने का खर्चा मैनेजर बोलता है एक बार जाओ लेके आओ बात खत्म। तो अगर मैं आपसे पूछूं एक बार जाऊंगा लेके आ जाऊंगा बताओ कितना खर्चा आएगा, तो जवाब होना चाहिए सर चार सौ रुपए, क्योंकि चार सौ ही था ना पीछे। जवाब क्या होना चाहिए? चार सौ। तो उसी को मैं फॉर्मूले में कर दूं, एनुअल डिमांड कितना है सर? बीस हजार, और मैनेजर के हिसाब से बोलता है जितना लाओगे एक बार उसको ईओक्यू मान लिया, इनटू में आपका चार सौ, तो ये तो चार सौ ही आएगा। प्लस अब रखने का खर्चा बढ़ जाएगा, रखने का खर्चा कितना आएगा सर? बीस हजार, और बीस हजार डिवाइडेड बाय टू। अब इनटू में जो करेंगे वो वन नहीं करेंगे, इनटू में हमारा बदल जाएगा। क्या बदलेगा सर? नाइन पॉइंट सेवन का दस परसेंट, नाइन पॉइंट सेवन का दस परसेंट, क्योंकि कैरिंग कॉस्ट हमेशा पर यूनिट कॉस्ट के ऊपर डिपेंडेंट होता है। कैरिंग कॉस्ट हमेशा पर यूनिट कॉस्ट पे डिपेंडेंट होता है। पर यूनिट कॉस्ट हमारा चेंज हो गया क्योंकि डिस्काउंट की वजह से, है ना। तो अब देखिए यहाँ पे कॉस्टिंग निकाले तो कितना आएगा सर, कॉस्टिंग निकाले तो कितना आएगा सर? 9.7 यानी उन्नीस चार हजार प्लस। हाँ मैं मान रहा हूं ना कि जितने बार हम जाते आते हैं ना उसको ऑर्डर क्वांटिटी कह दो आप, ठीक है। मैं ई हटा देता हूं, इकोनॉमिक हटा दूं, इकोनॉमिक से आपको चिंता हो रही है ना ज्यादा, ठीक है। ऑर्डर क्वांटिटी अब क्लियर है, ऑर्डर तो बीस ही हजार करते हैं, ठीक है। तो बीस हजार, बीस हजार चार सौ, ये लो। अब ये आ गया दस हजार, नाइन पॉइंट सेवन इंटू में दस परसेंट इंटू में दस हजार, ये आ गया नाइन्टी सेवन हंड्रेड। लो जी लो, अब उस मैनेजर के हिसाब से टोटल खर्चा निकलने ही वाला है, और सत्तानवे सौ मैनेजर के हिसाब से खर्चा आया कितना आया? दो लाख। और हमारे अकाउंटेंट भाई साहब क्या कह रहे थे, कितना खर्चा आ रहा था, कहाँ गया? चार हजार। तो मैनेजर होशियार नहीं रहा, वो तो बेवकूफ बन गया मैनेजर। तो उसके डिस्काउंट भी मिल रहा था, लालच भी दे रहा था, लेकिन मैनेजर का आइडिया फ्लॉप। हम बोलेंगे भैया मैनेजर तेरा आइडिया फ्लॉप हो गया, सौ रुपए तो तेरा ज्यादा ही खर्चा आ रहा है, इससे बढ़िया तो हमारा अकाउंटेंट है जिसने अपने सारे जीवन में जो सीखा है उसको अप्लाई करके कम से कम सौ रुपए तो बचवा रहा है हमारे, तो हम इसकी बात मानेंगे। तो कहता है कि डिस्काउंट आपको कहता है evaluate the proposal, make the recommendation. Evaluate proposal, evaluate proposal कर लिया, मेक रिकमेंडेशन। तो रिकमेंडेशन में किसका रिकमेंडेशन जाएगा? तो हमें E O Q should be accepted, और मैनेजर के आर्ग्यूमेंट को हमें इग्नोर कर देना चाहिए। ये था हमारे इस क्वेश्चन के पूरे का पूरा पॉइंट, अगर देखोगे तो ये नजर आएगा। बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट? फिर एक और सवाल देखते हैं। किसी स्टूडेंट को कोई डाउट? फिर दूसरे क्वेश्चंस को तरफ चले हम, नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर हम जाएंगे हम। सर दो हजार कैसे आया? सर दो हजार कैसे आया? बार बार एक बार बता दो, दो हजार कैसे आया? किस दो हजार की बात कर रहे हैं? इसको इसको सॉल्व करने के बाद ये आया दो हजार। इन दोनों को अगर हम सॉल्व काट पीट करेंगे, माइन मतलब ऊपर नीचे से डिवाइड माइनस प्लस जो भी, तो दो हजार आएगा, और इसको सॉल्व करने के बाद दो हजार आया। आगे बढ़ जाए जाए ये तो ठीक है, ये फोन ले लो। मैनेजर के अकॉर्डिंग, मैनेजर के अकॉर्डिंग दो हजार कैसे आया? मैनेजर के अकॉर्डिंग बताना है। मैनेजर के अकॉर्डिंग दो हजार कैसे आया? मैनेजर के अकॉर्डिंग तो दो हजार कहीं नहीं आया, सब जगह तो चार हजार ये मेरे हिसाब से तो ये बीस हजार है, दो हजार नहीं है, ये बीस हजार है, ठीक है, ये बीस हजार है।